अस्सलाम अलैकुम फ्रेंड, Slide Education में आपको वेलकम करता हूँ। फ्रेंड, आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम डिस्कस करेंगे Simla Delegation पर। तो फ्रेंड्स, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। Simla Delegation, Shimla वफ्द। इंग्लिस्तान की Liberal Party ने 1905 में Lloyd George की क़यादत में आम इंतखाबात में कामयाबी हासिल की थी। ये आइनी इस्लाहात मुतारफ़ करवा कर हिंदुस्तानी अवाम को मुनासिब तहफ़्फ़ुज़ात देने में यकीन रखती थी। Liberal Party ने ऐलान किया कि वो जल्द ही हिंदुस्तान में आइनी इस्लाहात मुतारफ़ कराएगी। मुसलमानों के रहनुमाओं ने Viceroy को मुसलमानों के मुतालबात से आगाह करने के लिए इस मौका से फ़ायदा उठाने का फ़ैसला किया। इज़्ज़त मआब Sir Agha Khan की क़यादत में मुल्क भर से मुमताज़ मुस्लिम रहनुमाओं का एक वफ्द भेजा गया। वफ्द की तश्कील। Viceroy Shimla में छुट्टियां गुजार रहे थे। मुस्लिम रहनुमाओं ने Viceroy से मुलाकात के लिए अलीगढ़ कॉलेज के प्रिंसिपल Mr. Archbold से मदद तलब की। Mr. Archbold ने Viceroy के private secretary Colonel Dunlop Smith से राब्ता किया और उनसे दरख्वास्त की कि वो Viceroy से मुलाकात का वक्त लें और Mr. Archbold को इत्तला दें। 35 मुस्लिम रहनुमाओं पर मुश्तमिल मुस्लिम वफ्द, जो Simla deputation के नाम से जाना जाता है, ने यकुम अक्टूबर 1906 को Viceroy से Shimla में मुलाकात की। Shimla वफ्द के मुतालबात। वफ्द ने Viceroy को मुसलमानों के मुतालबात से आगाह किया। उन्होंने मुसलमानों के मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत का इजहार किया अगर हिंदुस्तान में मुंदरजा ज़ैल तरीक़ों से नुमाइंदा तर्ज हुकूमत को मुतारफ़ कराया जाए। एक अलहदा राय दहिंदगान का मुतालबा। मुसलमानों को कौंसिलों के इंतखाबात में अपने नुमाइंदे मुंतखब करने का इख्तियार दिया जाए। इसलिए मुस्लिम हलकों को रिज़र्व कर दिया जाए, यानी हिंदू और मुस्लिम हलके अलग कर दिए जाएं ताकि मुस्लिम वोटर मुस्लिम नुमाइंदों को और हिंदू वोटर हिंदू को वोट दे सके। नुमाइंदे। दो आबादी से ज़्यादा नशिस्तों का मुतालबा। मुसलमानों को उनकी तारीख़ी और सियासी अहमियत के पेश नज़र उनकी आबादी से ज़्यादा नशिस्तें दी जाएं। तीन, सरकारी मुलाज़मत में हिस्सादारी का मुतालबा। तमाम सरकारी और नीम सरकारी इदारों में मुसलमानों को एक ख़ास तनासुब के मुताबिक मुलाज़मत दी जाए। चार, जजेस और एग्जीक्यूटिव काउंसिल की रुकनियत।
मुसलमानों को हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जाए। इसके अलावा उन्हें Viceroy की एग्जीक्यूटिव काउंसिल की रुकनियत के लिए नामजद किया जाए। पाँच, यूनिवर्सिटियों की सेनेट और सिंडिकेट में नुमाइंदगी। यूनिवर्सिटियों और सेनेट की सिंडिकेट में मुसलमानों को नुमाइंदगी दी जाए। छः, मुस्लिम यूनिवर्सिटियों की तश्कील। Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया जाए। Viceroy लॉर्ड मंटो का जवाब। लॉर्ड मंटो ने शिमला वफ्द की तरफ से पेश किए गए मुसलमानों के मुतालिबात को तहम्मुल से सुना। मंटो ने अलहदा राय दही के उसूल से मुकम्मल इत्तफाक का इजहार किया। उन्होंने मुतालिबात पर हमदर्दाना गौर करने का वादा किया और वफ्द को यकीन दिलाया कि वो मुतालिबात तस्लीम करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। और Viceroy ने कहा, मैं मुसलमानों के साथ होने वाली नाइंसाफ़ियों और जारहियत से वाकिफ़ हूँ और उनकी तलाफ़ी करने की कोशिश भी कर रहा हूँ। मैं इन मुतालिबात को इस कमेटी के पास ज़रूर लेकर जाऊंगा जो आईनी इस्लाहात के नफाज के लिए हिंदुस्तान आएगी और सिफारिशात मुरत्तब करेगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल आइकन पे प्रेस ज़रूर करें।